अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब ठीक होंगे। Welcome to delightful dishes with Kulsum. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मूंगफली यानी सेंगदाने की चटनी। चलिए देखते हैं कि ये कैसे बनती है। इसके लिए मैंने डेढ़ सौ ग्राम मूंगफली यानी सेंगदाना लिया है। इसको मैं भून रही हूँ। भूनकर हमें इसके छिलके उतारने होंगे। इसके लिए कुछ चीज़ें लगेंगी। देखिए मैंने क्या क्या लिया है। गुड़, करी पत्ता, थोड़ी हींग, इमली, लहसुन, दो चम्मच लाल मिर्च और ज़ीरा। इसमें एक दो चीज़ें हमें भुननी पड़ेंगी। पैन में मैंने थोड़ा तेल डाला है। इसमें मैं ज़ीरा और करी पत्ता भून रही हूँ।
थोड़ा सा हमें भुनना है।
भूनकर हमें इनको निकाल लेना है। ज़ीरा और करी पत्ता थोड़ा तेल में भूनकर मैं निकाल रही हूँ। देखिए मूंगफली को मैंने छिलके उतार कर साफ़ कर लिए हैं इस तरह। अब मैं ग्राइंडर जार में मूंगफली डाल रही हूँ। उसके साथ सारी चीज़ें डालूँगी। लाल मिर्च, इमली, गुड़, नमक, जो मैंने भून लिया था करी पत्ता और ज़ीरा, उसको भी डाल रही हूँ। थोड़ी सी मैंने इसमें हींग डाली है। हींग से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। थोड़ी एक पिंच मैं इसमें हींग डाल रही हूँ। अब हमें इसको पीस लेना है। मैं इसको बहुत फाइन पाउडर नहीं बनाऊँगी, इसको थोड़ा मैं दरदरा ही रखूँगी। इसका टेक्सचर दरदरे में ही बहुत टेस्टी और बहुत अच्छा आता है। देखिए ये कितनी अच्छी बनकर रेडी है। वेज खाने के साथ ये बहुत ही टेस्टी लगती है। देखिए अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर मत भूलिए। अल्लाह हाफिज़।